इन दिरों अगर आपको मुबाल सिम चाहिए या फिर नया खाता खुलवाना हो हर चीज में आपको अपना अधार देना ज़रूरी है बैंक अकाउंट से लेकर छोटे मुटे कामों में भी आज कल अधार नमबर मांगे चाहते हैं अधार की मदद से आप असानी से इंकम टेक्स रिटर्न भी फाइल कर सकते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आपका अधार कार्ट खो जाए और उसकी आपको तुरंट जुरूरत हो तो आप अपना अधार नमबर कैसे पा सकते हैं अगर नहीं सोचा तो कोई बात नहीं हम आपको आज बताएंगे कि कैसे आपकी ये मुश्किल आसान की जा सकती है IDI ने हाल ही में एक ट्वीट कर बताया कि कोई भी व्यक्ति घर बैठे अपना आधार पा सकता है इसके लिए बस आपको resident.uidi.gov.in finduidid पर जाना होगा UDI की ट्वीट में लिखा है आधार गुम गया चिंता की बात नहीं इस पेज में resident.uidl.gov.in finduidid पर जाएं और अपना अधार कार्ड दोबारा डाउनलोड कर लीचिए इसके लावा आप अपने पास के अधार सेंटर पर जाकर find अधार सर्विस का परियोग कर अपना अधार पा सकते हैं अपना अधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको resident.uidai.gov.in या फिर finduidid पर जाना होगा जिसके बाद आप uidi के official page पर पहुंचाएंगे tribe id uid पर पहुंचने के बाद आप अधार नंबर या enrollment नंबर जिसे भी recover करना चाहते हैं उस पर क्लिक करें इसके बाद अपना personal information जैसे नाम, email id, phone number आदी submit करें और send OTP option पर क्लिक करें send OTP option पर क्लिक करने के बाद आपको आपके registered mobile number पर OTP प्राप्त होगा जिससे verify करने के बाद आप अपना अधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं सकते हैं